जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस घटना चक्र पूर्वावलोकन सीरीज में, जिसमें लोग भारतीय इतिहास कर रहे हैं। <clears throat> और ये हमारा दूसरा वीडियो लेक्चर होगा। पहले वीडियो लेक्चर हम लोगों ने वैदिक काल तक कर लिया था, आज हमारा बौद्ध धर्म शुरू होगा, फिर जैन धर्म, फिर शैव भागवत धर्म, फिर इसी तरह से ये कंटिन्यू रहेगा। और जब तक यह पूरा बुक कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक हम ये सीरीज चलाते रहेंगे। और आपसे बस ये अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार का 70th BPSC प्री देने वाले हैं या फिर यूपी पीसीएस देने वाले हैं, उन लोगों तक इसे जरूर पहुंचाएं, क्योंकि इतिहास की बहुत अहम भूमिका रहती है उनके एग्जाम में और वह काफ़ी इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपसे बस ये अनुरोध है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार का एग्जाम दे रहे हैं, और आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी हमको नया वीडियो अपलोड करें तो आप तक इस वीडियो का लिंक आराम से पहुँच जाए। और इसके डिस्क्रिप्शन में हम लोग अपना व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक डाल देंगे, तो आप लोग उससे भी जुड़ जाए ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो या कुछ भी अपलोड करना हो तो उस पर हम लोग आराम से आपको प्रोवाइड कर सकें और आसानी से आपको मिल जाए। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक, जहाँ हम लोगों ने पिछले वीडियो लेक्चर में छोड़ा था वहीं से आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं। तो यहाँ से आज हम लोग शुरू करने वाले हैं। ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में निम्न में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गाय को। ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में निम्न में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गाय को। सूची है मिलान करने के लिए दिया हुआ है और ये देख लेते हैं कौन कौन सा है। तो सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता हो जाएगी, <clears throat> उत्तर वैदिक सब समाज हो जाएगा, कृषक समाज हो जाएगा, ऋग्वैदिक समाज हो जाएगा, चारागाह समाज और मध्यकाल हो जाएगा जमींदारी। फिर से सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता हो जाएगी, उत्तर वैदिक समाज कृषक समाज हो जाएगा, ऋग्वैदिक समाज हो जाएगा चारागाह और मध्यकाल हो जाएगा जमींदारी। प्राचीन भारतीय समाज के प्रसंग में निम्न शब्दों में से कौन सा शब्द शेष तीन के वर्ग का नहीं है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कोष। प्राचीन भारत समाज के प्रसंग में निम्न शब्दों में से कौन सा शेष तीन के वर्ग का नहीं है? तो कोष नहीं है, बाकी कुल, वंश और गोत्र है। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सोलह संस्कार। संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो डी ऑप्शन सोलह। जीविकोपार्जन हेतु वेदा वेद वेदांग पढ़ने वाले अध्यापक कहलाते था, तो सी ऑप्शन हो जाएगा उपाध्याय। जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाले अध्यापक कहलाता था क्या? तो सी ऑप्शन हो जाएगा उपाध्याय। अब बौद्ध धर्म शुरू हो गया, तो आइए इसके प्रश्नों को देखते हैं। आपसे बस यही अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो ए ऑप्शन पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा उनका गृहत्याग। बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? तो उनका गृहत्याग। गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा कोशीय वंश। गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा कोलीय वंश। बुद्ध का जन्म हुआ था तो बी ऑप्शन हो जाएगा लुम्बिनी। बुद्ध का जन्म हुआ था कहाँ? तो बी ऑप्शन लुम्बिनी। इनमें से कौन सा नाम बुद्ध का दूसरा नाम है? तो ई ऑप्शन हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, मतलब ना ही पार्थ, ना ही प्रच्छन्न, ना ही मिहिर, ना ही गुड़ाकेश है। तो ई ऑप्शन हो जाएगा इनमें से कोई नहीं।
निम्न में से किस राजवंश के अभिलेख से इस परंपरा का समर्थन होता है कि लुम्बिनी शाक्यमुनि बुद्ध का जन्म स्थान था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा मौर्य। निम्न में से किस राजवंश के अभिलेख से इस परंपरा का समर्थन होता है कि लुम्बिनी शाक्यमुनि बुद्ध का जन्म स्थान था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा मौर्य। निम्न में से कौन एक अशोक का अभिलेख इस परंपरा की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा रुमनदई स्तंभ अभिलेख। निम्नलिखित में से कौन एक अशोक का अभिलेख इस परंपरा का पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा रुमनदई स्तंभ अभिलेख। निम्न में से किस राजा के एक अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्यमुनि बुद्ध के जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा अशोक। निम्नलिखित में से किस राजा के एक अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्यमुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा अशोक। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा लुम्बिनी में, सॉरी कुशीनगर में। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कुशीनगर में। गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण जिस राज्य में हुआ था वह है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा मल्ल। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण जिस राज्य में हुआ था वह कौन सा है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मल्ल में। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण किस गणतंत्र में हुआ था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा मल्लों के। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण किस गणतंत्र में हुआ था? ए ऑप्शन हो जाएगा मल्लों के। गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त किया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा कुशीनारा। गौतम बुद्ध ने किस स्थान पर निर्वाण प्राप्त हुआ? तो ए ऑप्शन हो जाएगा कुशीनारा। महापरिनिर्वाण मंदिर अवस्थित है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा कुशीनगर में। महापरिनिर्वाण मंदिर स्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन हो जाएगा कुशीनगर में। निम्न राज्यों में से किनका संबंध बुद्ध के जीवन से था? तो कौन कौन सा था? तो अवंती का नहीं था, गंधार का नहीं था, कौशल का था और मगध का था। तो सी ऑप्शन होगा तीन और चार, कौशल और मगध। गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाले अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सुभद्र। गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किए जाने वाले अंतिम व्यक्ति निम्न में से कौन था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सुभद्र। बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सुभद्र। बुद्ध द्वारा रूपांतरित निम्न व्यक्तियों में से कौन सा अंतिम था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सुभद्र। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा वैशाली में। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा वैशाली में। निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध मत में निर्वाण की अवधारणा से सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा तृष्णा रूपी अग्नि का शमन। निम्नलिखित में से कौन सा एक बौद्ध मत में निर्वाण की अवधारणा की सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है? तो ए ऑप्शन होगा तृष्णा रूपी अग्नि का शमन। बोध गया के किस ज्ञान प्राप्ति हुई थी? बोध गया में किसे ज्ञान प्राप्ति हुई थी? तो बी ऑप्शन होगा गौतम बुद्ध। बोध गया में किसे ज्ञान प्राप्ति हुई थी? तो बी ऑप्शन गौतम बुद्ध। अलार कलाम कौन थे? तो डी ऑप्शन होगा बुद्ध का एक गुरु। अलार कलाम कौन थे? तो बुद्ध के एक गुरु। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र परिवर्तन किस स्थान पर दिया था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सारनाथ में। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? तो बी ऑप्शन सारनाथ में।
बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सारनाथ। बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में। सारनाथ में अपना पहला प्रवचन किसने दिया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा महात्मा बुद्ध। सारनाथ में अपना पहला प्रवचन कहाँ किसने दिया था? तो सी ऑप्शन महात्मा बुद्ध। गौतम बुद्ध ने अपना पहल प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा सारनाथ। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा सारनाथ। ग्रंथों में उल्लेखित धर्मचक्र परिवर्तन है तो बी ऑप्शन हो जाएगा सारनाथ में दिए गए उनका प्रथम उपदेश। ग्रंथों में उल्लेखित धर्मचक्र परिवर्तन है क्या? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सारनाथ में दिए गए उनका प्रथम उपदेश धर्मचक्र परिवर्तन किया गया था, तो सी ऑप्शन हो जाएगा सारनाथ में। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे तो बी ऑप्शन हो जाएगा श्रावस्ती में। <clears throat> बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे कहाँ? तो सी बी ऑप्शन श्रावस्ती में। बुद्ध कौशाम्बी किसके राजकाल में आए थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा उदयन। बुद्ध कौशाम्बी किसके राज में आए थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा उदयन में। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता की गई तो ए ऑप्शन हो जाएगा महाकश्यप द्वारा। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता की गई थी तो ए ऑप्शन हो जाएगा महाकश्यप द्वारा। प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा महाकश्यप। प्रथम बौद्ध संगति के अध्यक्ष कौन थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा महाकश्यप। प्रथम बौद्ध परिषद की संरचना निम्नलिखित में से किस एक ने किया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा महाकश्यप। प्रथम बौद्ध परिषद की संचालन निम्नलिखित में से किस एक ने किया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा महाकश्यप। प्रथम बौद्ध महासभा कहाँ आयोजित हुई थी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा राजगिरी में। प्रथम बौद्ध महासभा कहाँ आयोजित हुई थी? तो बी ऑप्शन राजगिरी में। सप्तपर्णी गुफा स्थित है तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजगिरी में। सप्तपर्णी गुफा स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन राजगिरी में। भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद पहली बौद्ध संगति हुई थी तो ए ऑप्शन हो जाएगा राजगीर में। भगवान बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद पहली बौद्ध संगति हुई थी कहाँ? तो ए ऑप्शन हो जाएगा राजगीर में। कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगति आयोजित हुई थी उनकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा वसुमित्र ने। कश्मीर के कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसने की थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा वसुमित्र। बौद्ध धर्म की महायान शाखा औपचारिक रूप से किसके शासनकाल में प्रकट हुई? तो डी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क। बौद्ध धर्म की महायान शाखा औपचारिक रूप से किसके शासनकाल में प्रकट हुई? तो डी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क। कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कश्मीर। कनिष्क के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित हुई थी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कश्मीर। किस शासक के काल चक काल में चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन हुआ था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क। किस शासक के काल में चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन हुआ था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क। <clears throat> चतुर्थ बौद्ध संगति परिषद हुई थी तो ए ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क के शासनकाल में। चतुर्थ बौद्ध संगति परिषद हुई थी तो ए ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क के शासनकाल में। इसमें से किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की थी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क ने। इसमें से किसने किस शासक ने चतुर्थ बौद्ध संगति कश्मीर में आयोजित की थी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। बुद्ध में देव देवतारोपण उपयुक्त में से कौन सी विशेषता या विशेषता महायान बौद्ध मत की है? तो पहला हो जाएगा बौद्ध में देवतारोपण, तो यह बिल्कुल सही है। बोधिसत्व के पथ पर चलना, यह भी सही है। मृत्यु मूर्ति उपासना तथा अनुष्ठान, यह भी सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन, इसमें तीनों सही है। बुद्ध में देवत्वतारोपण, फिर दूसरा बोधिसत्व के पथ पर चलना, फिर तीसरा मूर्ति उपासना तथा अनुष्ठान। तो डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन, इसमें तीनों सही है। निम्नलिखित चार स्थानों में से हुई बौद्ध संगतियों का सही कालक्रम नीचे दिए हुए कूट से ज्ञात कीजिए। तो पहला है राजगीर, फिर है वैशाली, फिर है पाटलिपुत्र, फिर है कुंडलवन। फिर से पहला राजगीर, फिर वैशाली, फिर पाटलिपुत्र, फिर कुंडलवन। द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा वैशाली में। द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो बी ऑप्शन वैशाली में। तृतीय बौद्ध सभा का किस स्थान पर हुई थी, बुलाई गई थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पाटलिपुत्र। तृतीय बौद्ध सभा किस स्थान पर बुलाई गई थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पाटलिपुत्र। प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था तो बी ऑप्शन हो जाएगा अजातशत्रु के शासनकाल में। प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था तो बी ऑप्शन हो जाएगा अजातशत्रु के शासनकाल में। निम्न में से किस नगर में प्रथम बौद्ध सभा का आयोजन हुआ था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजगीर। निम्न में से किस नगर में प्रथम बौद्ध सभा का आयोजन हुआ था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजगीर। निम्न में से किस शासक ने द्वितीय बौद्ध सभा का आयोजन किया था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कालाशोक। निम्न में से किस शासक ने द्वितीय बौद्ध सभा का आयोजन किया था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कालाशोक। यहाँ पे मिलान करने के लिए दिया हुआ है, आइए देख लेते हैं। प्रथम बौद्ध परिषद हो जाएगा महाकश्यप, द्वितीय बौद्ध परिषद हो जाएगा सावाकामी या सबुकामी, तृतीय बौद्ध परिषद हो जाएगा मोगलीपुत्तिश और चतुर्थ बौद्ध परिषद हो जाएगा वसुमित्र। प्रथम बौद्ध परिषद हो जाएगा महाकश्यप, द्वितीय बौद्ध परिषद हो जाएगा सवाकामी, तृतीय बौद्ध परिषद हो जाएगा मोगलीपुत्तिश और चतुर्थ बौद्ध बौद्ध परिषद हो जाएगा वसुमित्र। फिर से मिलान करने के लिए दिया हुआ, आइए देख लेते हैं। जन्म हुआ था लुम्बिनी में, ज्ञान प्राप्त हुआ बोधगया में, प्रथम प्रवचन हुआ था सारनाथ में और निधन हुआ था कुशीनगर में। सी ऑप्शन हो जाएगा तीन दो एक चार, तीन दो एक चार। फिर से जन्म हुआ था लुम्बिनी में, ज्ञान प्राप्त हुआ बोधगया में, प्रथम प्रवचन हुआ सारनाथ में और निधन हुआ कुशीनगर में। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा प्रथम उपदेश। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा प्रथम उपदेश। अगला प्रश्न मिलान करने के लिए हुआ तो जन्म हो जाएगा कमल के लिए, प्रथम प्रवचन हो जाएगा धर्मचक्र प्रवर्तन, महाबोधि हो जाएगा बोधि वृक्ष और गृह त्याग हो जाएगा घोड़ा। फिर से जन्म हो जाएगा कमल के लिए, प्रथम प्रवचन हो जाएगा धर्मचक्र प्रवर्तन, महाबोधि हो जाएगा बोधि वृक्ष और गृह त्याग हो जाएगा घोड़ा। कर्मापा लामा तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के किस वर्ग का है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कंग्यूपा। कर्मापा लामा तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के किस वर्ग का है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कंग्यूपा। महात्मा बुद्ध के संबंध में निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा सही है? तो इसमें देखना कौन कौन सा सही है। तो उनका जन्म कपिलवस्तु में हुआ था, बिल्कुल सही। उन्होंने बोधगया में ज्ञान प्राप्त किया, यह भी सही। उन्हों, उन्होंने वैदिक धर्म को अस्वीकार किया था, यह भी सही है। उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया था, यह भी सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार, इसमें चारों सही है।
फिर से उनका जन्म कपिलवस्तु में हुआ था, बिल्कुल सही। उन्होंने बोधगया में ज्ञान प्राप्त किया था, यह भी सही है। उन्होंने वैदिक धर्म को अस्वीकार किया था, यह भी सही है। उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया था, यह भी सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार, चारों सही है। बोधगया में महाबोधि मंदिर बनाया गया था जहां बी ऑप्शन गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। बोधगया में महाबोधि मंदिर बनाया गया था जहां बी ऑप्शन हो जाएगा गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। बोधगया में बोधि वृक्ष अपने वंश की इस पीढ़ी का है, तो सी ऑप्शन रहेगा पांचवा। बोधगया में बोधि वृक्ष अपने वंश की इस पीढ़ी का है, तो सी ऑप्शन रहेगा पांचवा। निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा बोधगया। निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थान निरंजना नदी के निरंजना नदी पर स्थित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा बोधगया। बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा आचरण की शुद्धता व पवित्रता से। बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा आचरण की शुद्धता व पवित्रता से। निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघर्ष प्रमुख होना चाहता था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा देवदत्त। निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा देवदत्त। गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए निम्न में से किसे नामित किया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए निम्न में से किसे नामित किया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अष्टांग मार्ग की संकल्पना या अंग है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा धर्मचक्र परिवर्तन सूत्र की विषय वस्तु का। अष्टांग मार्ग की संकल्पना अंग है किसका? तो डी ऑप्शन होगा धर्मचक्र प्रवर्तन सूत्र के विषय वस्तु का। गौतम बुद्ध के बारे में निम्न में से क्या सत्य है? तो देखते हैं इसमें कौन कौन सा सत्य है। तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आइए एक एक करके देख लेते हैं। वे कर्म में विश्वास करते थे, बिल्कुल सही। आत्मा का शरीर में परिवर्तन मानते थे, यह भी सही है। निर्वाण प्राप्ति में विश्वास करते थे, यह भी सही है। ईश्वर की सत्ता में विश्वास करते थे, यह गलत है। तो चौथा इसमें शायद गलत है, बाकी इसमें चारों सही है। आगे देखते हैं, बुद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्री में प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी, तो बी ऑप्शन हो जाएगा वैशाली में। बुद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्री के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा वैशाली में। त्रिपिटक क्या है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। त्रिपिटक क्या है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध धर्म। त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध धर्म से। त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध की। त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध की। त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध बौद्धों से। त्रिपिटक निम्न में से किससे संबंधित है? तो बी ऑप्शन बौद्धों से। निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन का नियम प्राप्त होता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा विनय पिटक। निम्नलिखित में से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन का नियम प्राप्त होता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा विनय पिटक। यमक बुद्ध पिटक से संबंधित है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा अभिधम्म। यमक बुद्ध पिटक से संबंधित है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा अभिधम्म। निम्न में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधी प्रवचन संकलित हैं? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सूत्र पिटक। निम्न में से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधी प्रवचन संकलित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सूत्र पिटक।
बौद्ध धर्म में त्रिरत्न का क्या अभिप्राय है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध धर्म और संघ। बौद्ध धर्म में त्रिरत्न का क्या अभिप्राय है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध धर्म और संघ। वैदिक बौद्धिक दर्श बुद्ध दर्शन की विशेषता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो उपयुक्त में से कौन सा सही है देखना है। तो बौद्ध दर्शन का बीज गौतम बुद्ध की शिक्षाओं में ही मिलता है, यह बिल्कुल सही है। बुद्ध ने हमेशा दार्शनिक समस्याओं के में उलझने के बजाय मानवीय कष्टों से मुक्ति के लिए नैतिक जीवन जीने की जोर दिया है, यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा एक और दो, इसमें दोनों सही है। फिर से देखते हैं, बौद्ध दर्शन की विशेषता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो बौद्ध दर्शन का बीज गौतम बुद्ध की शिक्षाओं में ही मिलता है, बिल्कुल सही है। बुद्ध ने हमेशा दार्शनिक समस्याओं में उलझने के बजाय मानवीय कष्टों से मुक्ति के लिए नैतिक जीवन जीन जीने पर जोर दिया, यह भी सही है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा एक और दो, इसमें दोनों सही है। प्राचीन भारत में बौद्ध मठों में परवान नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो बी ऑप्शन हो जाएगा वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवेश के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकारोक्ति का अवसर होता था। फिर से प्राचीन भारत में बौद्ध मठों में प्रवन पवरन नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो ए बी ऑप्शन हो जाएगा वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों को स्वीकारोक्ति का अवसर होता था। अगला है, अशोकाराम विहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा पाटलिपुत्रा में।
अशोकाराम विहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा पाटलिपुत्र में। विश्व का सबसे ऊंचा कहे जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजगीर में। विश्व का सबसे ऊंचा कहे जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहाँ है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राजगीर में। बुद्ध की अस्सी फुट की बड़ी प्रतिमा जो बोधगया में है निर्मित की गई थी, तो ए ऑप्शन हो जाएगा जापानियों के द्वारा। बुद्ध की अस्सी फीट बड़ी प्रतिमा जो बोधगया में है निर्मित की गई थी, तो ए ऑप्शन हो जाएगा जापानियों के द्वारा। सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ मिलता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा ऋग्वेद में। सर्वप्रथम स्तूप शब्द कहाँ मिलता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा ऋग्वेद में। वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं रहता हुआ है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा सांची। वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन के किसी घटना से नहीं रहा है वह है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा सांची।
प्राचीन भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो स्तूप की संकल्पना मूलतः बौद्ध संकल्पना है, यह बिल्कुल गलत है क्योंकि यह वैदिक सभ्यता में मिलती है। स्तूप आमतौर पर अवशेषों का निक्षेपागार होता है, यह बिल्कुल सही है। बौद्ध परंपरा में स्तूप एक संकल्पना अपीत या स्मारक संरचना होती है, यह भी सही है। तो बी ऑप्शन होगा केवल दो इसमें सही है, पहला नंबर स्टेटमेंट इसमें गलत था। निम्नलिखित स्तूपों का सही तैथिक क्रम या कालानुक्रम क्या है? तो इसका कालानुक्रम सही से दिया हुआ नहीं है, तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पढ़ सकते हैं। अनात्मवाद सिद्धांत है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध दर्शन का। अनात्मवाद सिद्धांत किसका है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध दर्शन का।
संसार अस्थिर और क्षणिक है का निम्न में से किससे संबंध है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध से। संसार अस्थिर और क्षणिक है का निम्न में से किससे संबंध है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध से। निम्नलिखित में से किसे एशिया के ज्योतिपुंज के तौर पर जाना जाता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गौतम बुद्ध को। निम्नलिखित में से किसे एशिया की ज्योतिपुंज के तौर पर जाना जाता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गौतम बुद्ध को। निम्नलिखित में से किसे एशिया की ज्योतिपुंज नाम से जाना जाता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा भगवान बुद्ध। निम्नलिखित में से किसे एशिया की ज्योतिपुंज के नाम से जाना जाता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा भगवान बुद्ध। नव बौद्धवाद का प्रतिपादक कौन है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा अंबेडकर। नव बौद्धवाद का प्रतिपादक कौन है? तो बी सी ऑप्शन हो जाएगा अंबेडकर। क्षणिकवाद का प्रतिपादक किसे, किसने किया? तो ए ऑप्शन होगा बुद्ध ने।
क्षणिकवाद का प्रतिपादन किसने किया? तो ए ऑप्शन होगा बुद्ध ने। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में परि पारमिता शब्द का सही विवरण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा परिपूर्णताएं जिनकी प्रा, प्राप्ति से बोधिसत्व पथ प्रशस्त हुआ। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पारमिता शब्द का सही विवरण निम्न में से कौन सा है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा परिपूर्णताएं जिनकी प्राप्ति से बोधिसत्व पथ प्रशस्त हुआ। सर एडविड अर्नाल्ड की पुस्तक द लाइट ऑफ एशिया आधारित है किस पर? तो बी ऑप्शन हो जाएगा ललित विस्तार पर। सर एडविड अर्नाल्ड की पुस्तक द लाइट ऑफ एशिया आधारित है किस पे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा ललित विस्तार पर। बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदाय में सर्वाधिक मौलिक अंतर निम्नलिखित में से कौन सा है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा देवी देवताओं की पूजा। बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदाय में सर्वाधिक मौलिक अंतर निम्न में से कौन सा है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा देवी देवताओं की पूजा। गौतम बुद्ध बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क। गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कनिष्क। भारत में पहले जिस मानव प्रतिमा को पूजा गया हुआ थी तो सी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध की। भारत में पहले जिस मानव प्रतिमा को पूजा गया हुआ थी किसकी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध की। देश में निम्न में से किसे मूर्ति पूजा की नींव रखी थी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध धर्म ने। देश में निम्न में से किसने मूर्ति पूजा की नींव रखी थी? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध धर्म ने। गंधार शैली की मूर्ति कला में बौद्ध के सारनाथ में हुए प्रथम धर्म धर्मोपदेश का संबंध प्रवचन मुद्रा का नाम था। तो सी ऑप्शन होगा धर्मचक्र। गंधार शैली की मूर्ति कला में बौद्ध बुद्ध के सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोपदेश के संबंध प्रवचन मुद्रा का नाम है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा धर्मचक्र। <clears throat> बुद्ध की खड़ी प्रतिमा निम्न में से किस काल में बनाई गई है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कुषाण काल। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा निम्न में से किस काल में बनाई गई? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कुषाण काल में। बुद्ध की प्राचीनतम प्रतिमा किस शैली में प्राप्त हुई? तो ई ऑप्शन होगा उपयुक्त में से कोई नहीं या एक से अधिक। आगे भगवान बुद्ध की प्रतिमा कभी कभी एक हस्त मुद्रा युक्त दिखाई गई जिसे भूमि स्पर्श मुद्रा कहा जाता है, या किसका प्रतीक है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मार के प्रलोभनों के बावजूद अपनी शुचिता और शुद्धता का साक्षी होने के लिए बुद्ध का धरती का आवाहन।
भगवान बुद्ध की प्रतिमा कभी कभी एक हस्त मुद्रा युक्त दिखाई गई जिसे भूमि स्पर्श मुद्रा कहा जाता है, यह किसकी प्रतीक है? तो सी बी ऑप्शन हो जाएगा। मार के प्रलोभनों के बावजूद अपनी शुचिता और शुद्धता का साक्षी होने के लिए बुद्ध ने धरती का आह्वान किया। भूमि स्पर्श मुद्रा का सारनाथ बुद्ध मूर्ति संबंधित है। डी ऑप्शन गुप्त काल से। भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ बुद्ध मूर्ति संबंधित है किसे? तो डी ऑप्शन हो जाएगा गुप्त काल से। सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली बुद्ध प्रतिमा कलांकित है तो बी ऑप्शन हो जाएगा गुप्त काल से। सारनाथ के भूमि स्पर्श मुद्रा बुद्ध प्रतिमा कलंकित है किसे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गुप्त काल से। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युगों पर विचार कीजिए। उपयुक्त युगों में कौन सा सही सुमेलित है? तो परिवर्जन, परित्यागी व भ्रमणकारी बिल्कुल सही है। श्रमण, उच्च पद प्राप्त पुजारी यह बिल्कुल गलत है। उपासक, बौद्ध धर्म का साधारण अनुयायी यह सही है। तो बी ऑप्शन होगा एक और तीन इसमें सही है। फिर से देखते हैं, परिवर्जन, परित्यागी व भ्रमणकारी बिल्कुल सही है। उपासक, बौद्ध धर्म का साधारण अनुगामी यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन रहेगा एक और तीन इसमें सही है। निम्नलिखित में से कौन से शासक ने बौद्ध मत का विस्तार में योगदान नहीं दिया? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पुष्यमित्र शुंग। निम्नलिखित में से कौन सा शासक ने बौद्ध मत के विस्तार में योगदान नहीं दिया? तो डी ऑप्शन होगा पुष्यमित्र शुंग। निम्नलिखित व्यक्तियों पर विचार, वक्तव्यों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए का सही उत्तर चुनिए। तो कथन कारण देखते हैं, कुशीनगर मल्ल गणराज की राजधानी थी, यह बिल्कुल सही है। और महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ, यह भी बिल्कुल सही। तो बी ऑप्शन हो जाएगा ए और आर दोनों सही, परंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं है। फिर से कुशीनगर मल्ल गणराज की राजधानी थी, यह बिल्कुल सही है। और महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ, यह भी सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित युगों में कौन सही सुमेलित है? तो इसमें देखना कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है। तो लोथल प्राचीन गोदी क्षेत्र, यह बिल्कुल सही है। सारनाथ बुद्ध का प्रथम धर्मोपदेश, यह भी बिल्कुल सही है। राजगीर अशोक का सिंह स्तंभ शीर्ष, यह गलत है। नालंदा बुद्ध अभिधम्म का महान पीठ, यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन इसमें हो जाएगा एक दो और चार इसमें सही है। फिर से देखते हैं, लोथल प्राचीन गोदी क्षेत्र, यह बिल्कुल सही है। सारनाथ बुद्ध का प्रथम धर्मोपदेश, यह भी सही है। नालंदा बौद्ध अधिगमन का महान पीठ, यह भी सही है। महायान बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस अन्य नाम से जानते हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पद्मपणि। महात्मा बुद्ध धर्म, महायान बौद्ध धर्म में महा बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस नाम से जानते हैं? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पद्मपणि। आर्य मंजूश्री मूल कल्प निम्न में से किससे संबंधित है? तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग नीचे इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है देखना है। तो स्थावीरवादी महायान बौद्ध धर्म से संबंधित है, यह बिल्कुल गलत है। लोकोत लोकोत्तरवादी संप्रदाय बौद्ध धर्म के महासंधिक संप्रदाय की एक शाखा थी, यह बिल्कुल सही है। महासंधिकों द्वारा बुद्ध के देवतारोपण ने महायान बौद्ध धर्म को प्रोत्साहित किया, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन इसमें सही है, पहला नंबर इसमें गलत है। आगे भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन भावी बुद्ध है जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होते होंगे? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मैत्रेयी। भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन भावी बुद्ध हैं जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होंगे? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मैत्रेयी। भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें देखना कौन कौन सा इसमें कथन सही है। तो बोधिसत्व बौद्ध मत के हीनयान संप्रदाय के केंद्रीय संकल्पना है, यह बिल्कुल गलत है। बोधिसत्व अपने प्रबोधन के मार्ग पर बढ़ता हुआ करुणामय है, यह बिल्कुल सही है। बोधिसत्व समस्त सचेतन प्रणाली प्राणियों को उनके प्रबोधन के मार्ग पर चलने में सहायता करने के लिए स्वयं का निर्वाण प्राप्ति विलंबित करता है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन इसमें सही है, पहला स्टेटमेंट इसमें गलत था। बोधिसत्व पद्मपणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध और प्राय चित्रित चित्रकारी है जो ए ऑप्शन हो जाएगा अजंता में है। बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध और प्राय चित्रित चित्रकारी है जो ए ऑप्शन हो जाएगा अजंता में है। बोधिसत्व पद्मपाणि की पेंटिंग स्थित है तो सी ऑप्शन हो जाएगा अजंता में। बोधिसत्व पद्मपाणि की पेंटिंग स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा अजंता में। हीनयान अवस्था का विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलीकृत चैत्य गृह स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कार्ले में। हीनयान अवस्था का विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलीकृत चैत्यगृह स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कार्ले में। निम्नलिखित में से किस शैलकृत गुफा में ग्यारह सिरों का बोधिसत्व का अंकन मिलता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कन्हेरी।